हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel SK online centre में। आज हम बात करेंगे केंद्रीय विद्यालय संगठन, जिसका ऑनलाइन Form शुरू हो चुका है। इस Form को आप कैसे अप्लाई करेंगे, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट चाहिए, कौन से बच्चे इस Form को अप्लाई कर सकते हैं, तो सारी जानकारी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो बिना स्किप किए हुए बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये इसका मेन साइट है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से इसके मेन साइट पे चले आएंगे। आने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देता है, जिसमें आपको लिखा होगा न्यू रजिस्ट्रेशन। तो पंजीकरण करने के लिए यहाँ क्लिक करें, इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको लैंग्वेज का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें आप इंग्लिश में और हिंदी दोनों माध्यम में आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद नीचे आएंगे स्क्रॉल करके हम, ठीक है, नीचे आने के बाद इस पर टिक करेंगे। इसके बाद प्रोसीड, इस पर क्लिक करेंगे। प्रोसीड करने के बाद आपको न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें बच्चे का फर्स्ट नेम, उसका मिडिल नेम और उसका लास्ट नेम यहाँ से फिल करेंगे। बच्चा दिव्यांग है, अगर है तो हाँ करिए यहाँ पे, अगर नहीं है तो यहाँ पर नो करेंगे। बच्चे का डेट ऑफ बर्थ यहाँ से फिल करेंगे और कौन से बच्चे इस Form को अप्लाई कर सकते हैं उनका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे दिया हुआ है। Birth date should be between एक चार दो हजार सोलह से एक चार दो हजार अठारह के बीच में जो भी बच्चे जन्म लिए हैं या जिनका डेट ऑफ बर्थ है वो इस Form को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद and for C W S N of differently abled one four two thousand forty two one four two thousand eighty के बीच जितने भी बच्चे हैं वो इस Form को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। क्या है आप केंद्रीय विद्यालय संगठन के कर्मचारी के बच्चा है, अगर है तो वर्किंग पेरेंट लिखिए, अगर नहीं है तो नॉट अप्लीकेबल यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आप अपना ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और कैप्चर कोड फिल करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम अपना रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे, आपने जो भी मोबाइल नंबर दिया है उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी को सेंड किया गया है, वो ओटीपी यहाँ से फिल करिए, कैप्चर कोड फिल करिए। इसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम वेरीफाई पर क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो चुका है। आपका बच्चे का नाम, आपका लॉगिन आईडी और आपका जो भी मोबाइल नंबर है यहाँ पर शो किया गया है, ठीक है। आप इसको कॉपी कर लेंगे यहाँ से या इसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, ठीक है। इसके बाद नीचे आएंगे हम। नीचे आने के बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हैं प्रिंट आउट का ऑप्शन दिया है, आप यहाँ से इसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं या पोर्टल पर लॉगिन करें, क्लिक करें, यहाँ पे क्लिक करेंगे आप, ठीक है। इसके बाद आप अपना लॉगिन कोड, बच्चे का date of birth, mobile number और एक कैप्चर कोड फिल करके लॉगिन करेंगे। जैसा ही आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे, आपने जो भी रजिस्ट्रेशन करते वक्त डिटेल दिया था वो आपका पूरा डिटेल यहाँ पे शो किया जाएगा।
इसके बाद parents detail, choose school, upload document, इसके बाद डिक्लेरेशन एंड सबमिट का ऑप्शन दिया है, ठीक है। तो पांच स्टेप में ये फॉर्म है, पांचों स्टेप आपको कंप्लीट करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलते हैं हम सबसे पहले बेसिक डिटेल में। तो बेसिक डिटेल हमारा पहले से फिल किया गया है। यहाँ पर जेंडर फिल करने का ऑप्शन आएगा, तो जेंडर फीमेल है, मेल है या थर्ड जेंडर, जो भी आपका रहेगा यहाँ से फिल कर सकते हैं। मेल है तो मेल चूज करिए। इसके बाद नीचे आएंगे हम, जैसे ही आप नीचे आएंगे दिव्यांगता का प्रकार अगर है तो यहाँ पे ऑप्शन दिया है, चूज कर सकते हैं, वरना इसको छोड़ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो फैमिली इनकम ग्रुप आपका क्या है, कम आय वर्ग के अंतर्गत नहीं, अगर है तो ये कर सकते हैं। आर्थिक रूप से कमजोर है, ईडब्ल्यूएस वाले हैं तो इसको चूज करिए। गरीबी रेखा के नीचे या बीपीएल कार्ड के नीचे है, आपके पास बीपीएल कार्ड है तो वो चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो मेरा बीपीएल कार्ड है तो बीपीएल कार्ड यहाँ से चूज करेंगे। इसके बाद आप यहाँ से बीपीएल कार्ड का सर्टिफिकेट नंबर, जो आपके राशन कार्ड पे सर्टिफिकेट नंबर दिया गया है वो यहाँ से फिल करेंगे। इसके बाद बीपीएल प्रमाण पत्र कब जारी किया गया वो यहाँ से फिल करेंगे। इसके बाद बीपीएल सर्टिफिकेट इशू अथॉरिटी किसने जारी किया उसका नाम यहाँ से फिल करेंगे। इसके बाद जाति यहाँ से फिल करेंगे, general, OBC, OBC non creamy layer, SC या एसटी जो भी आपका रहेगा, ठीक है। तो ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर है तो इसको चूज करिए। इसके बाद ब्लड ग्रुप आपका कौन सा, अगर देना चाहते हैं तो दीजिए, अगर नहीं पता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है, आप इसको छोड़ सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। हम जैसे ही आगे बढ़ेंगे आप यहाँ से माता का विवरण देंगे, ठीक है। मिस, मिसेस या लेट जो भी आपकी माता है यहाँ पे चूज कर सकते हैं, तो मिसेस, ठीक है, माता का पूरा नाम यहाँ से फिल करेंगे। इसके बाद नेशनलिटी यहाँ से फिल करेंगे, इंडियन या अदर जो भी आपका रहेगा यहाँ से फिल करेंगे। तो इंडियन है तो इंडियन चूज करेंगे। इसके बाद पिता का विवरण यहाँ से फिल करेंगे, तो टाइटल देंगे आप मिस्टर या लेट, तो मिस्टर है तो मिस्टर चूज करिए। पिता का नाम यहाँ से फिल करेंगे। इसके बाद नेशनलिटी इंडियन या अदर जो भी आपका रहेगा यहाँ से फिल करेंगे। आगे बढ़ेंगे तो ऑप्शन दिखाई देगा, क्या आप चाहते हैं कि माता का आवासीय पता पिता के आवासीय पता फील्ड में स्वतः ही लिखा जाए, अगर है तो यस हाँ करेंगे, अगर अलग अलग एड्रेस है तो अलग अलग फिल कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देश यहाँ से चूज करेंगे, स्टेट चूज करेंगे, किस स्टेट से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं। सिटी के नाम यहाँ से फिल करेंगे, जो भी आपका सिटी का नाम है, ठीक है, जैसे मैं यहाँ से अप्लाई कर लेता हूँ। इसके बाद घर का पता यानी पूरा एड्रेस यहाँ से फिल करेंगे, ठीक है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने जो भी यहाँ फिल कर रहा हूँ ऑटोमेटिक यहाँ से फिल किया जा रहा है, ठीक है। अगर आपको अलग अलग एड्रेस फिल करना है तो यहाँ पर नहीं पे चूज करेंगे, अगर सेम एड्रेस फिल करना है तो हाँ पे चूज करेंगे। इसके बाद पिन कोड यहाँ से फिल करेंगे। इसके बाद आप अपना अल्टरनेट कोई मोबाइल नंबर फिल कर सकते हैं, अल्टरनेट कोई ईमेल आईडी फिल कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद नीचे आएंगे तो यदि माता काम करती हैं या थी तो कृपया निम्न जानकारी भरें, व्यवसाय भरेंगे, ऑर्गेनाइजेशन का नाम यहाँ से फिल करेंगे, ठीक है।
अगर पिताजी कोई काम करते हैं तो उनके व्यवसाय का नाम, इसके बाद संस्था का नाम यहाँ से फिल करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जैसा ही आप आगे बढ़ेंगे आपको यहाँ से चूज ऑफ स्कूल का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें सेलेक्ट विद्यालय वन, सेलेक्ट विद्यालय टू और सेलेक्ट विद्यालय थ्री का ऑप्शन दिखाई देगा। यानी तीन विद्यालय आपको सेलेक्ट करना है, जिसमें सबसे पहले आपको पहले विद्यालय चूज करना है। किस स्टेट में चूज करेंगे आप, ठीक है। तो मैं यहाँ से उत्तर प्रदेश में चूज करता हूँ, यूपी में, तो यूपी यहाँ से चूज कर लेंगे। इसके बाद विद्यालय का नाम चुने, ठीक है, यहाँ पे विद्यालय का नाम चुन लेंगे। जो भी आपके शहर या गांव से नज़दीक यहाँ से चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ से जो कि बलिया में हूँ तो बलिया यहाँ से चूज कर लूँगा, ये भी बलिया, ठीक है। तो बलिया में आपको जो है कि सिविल, इसके बाद वाराणसी, इसके बाद यूपी स्टेट गवर्नमेंट, इसके बाद रूरल का ऑप्शन दिया है, ठीक है। आप यहाँ से व्यू मैप पर क्लिक करके आप यहाँ से स्कूल का जो भी लोकेशन है आप चेक कर सकते हैं। इनमें से चूज करेंगे कि आप आठ किलोमीटर के रेंज में है या उसके बराबर में है, ठीक है, या आठ किलोमीटर से अधिक में आपका घर है, ठीक है। तो आप दोनों में से कोई एक चूज करेंगे। तो मैं पहले वाला चूज कर लेता हूँ। आगे बढ़ेंगे तो क्या आपको सेवा प्राथमिकता श्रेणी भरने में मदद चाहिए? अगर चाहिए तो आप इसको यस कर लीजिएगा। बहुत से बच्चों को ये या बहुत से गार्जियन को ये फॉर्म भरने नहीं आता है तो आप इसको चूज कर लेंगे, ऑटोमेटिक ये फिल कर लेता है, ठीक है। अगर आपको जानकारी है तो इसको नो कर लेंगे, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे हाँ करके दिखा देता हूँ, मुझे चाहिए। इसके बाद पिता या माता का एम्प्लॉयर चूज करें, ठीक है। तो यहाँ से क्या है, आप आपके जो भी माता पिता हैं क्या करते हैं, ठीक है, तो इनमें से आप चूज कर सकते हैं। एग्रीकल्चर है तो एग्रीकल्चर चूज करिए, जो भी आपका डिपार्टमेंट है आपके माता पिता का, ठीक है। एम्प्लॉयर स्टेट यहाँ से चूज कर लेंगे। जैसे मैं एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे इसे डिफेंस चूज करता हूँ। इसके बाद यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ से आ जाएगा आपका क्या है। इसके बाद ऑटोमेटिक ये वाला ऑप्शन जो है कि ऑटोमेटिक ये फिल हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अभिभावक में पिता या माता का चुनाव करें जिनकी सेवा प्राथमिकता श्रेणी एवं स्थानांतरण के आधार पर प्रवेश का निर्णय होगा, ठीक है। तो माता या पिता या नॉट अप्लीकेबल भी यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। ठीक है, इन दोनों में से कोई एक चूज करेंगे। यदि चयनित माता पिता का पिछले सात वर्षों में स्थानांतरण हुआ है, अगर हुआ है तो यस करिए, वरना नॉट अप्लीकेबल यहाँ से चूज करेंगे, ठीक है। तो हुआ है तो यस करिए, वरना नॉट अप्लीकेबल. इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट करके आगे बढ़ेंगे आपको यहाँ से डॉक्यूमेंट का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें बच्चे का डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट यहाँ से अपलोड करेंगे, जो कि आपका दो सौ छप्पन के बी से कम का होना चाहिए। इसके बाद बच्चे का पासपोर्ट साइज का फोटो अपलोड करेंगे, ठीक है। इसके बाद नीचे आएंगे तो नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे आपको यहाँ से डिक्लेरेशन एंड सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें आप अच्छे से इसको पढ़ लेंगे। पढ़ने के बाद इसको क्लिक करेंगे। इसके बाद सेव टू प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सेव टू प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे आप यहाँ से ओके करेंगे। इसके बाद आप अपने प्रीव्यू को चेक करेंगे। यहाँ से जैसे आप इस पर क्लिक करके चेक करेंगे आपको जितने भी डॉक्यूमेंट दिए गए हैं आपने जो भी जानकारी दी है आपको यहाँ से फिल करके आ जाएगा। आप इसको अच्छे से मिला लेंगे, आपने जो भी जानकारी दी है सब कुछ सही है, कुछ भी मेरा गलत नहीं है। अगर गलत होता है तो नीचे आएंगे हम, नीचे आने के बाद आप एडिट कर सकते हैं, ठीक है। एडिट करने के बाद आप इसको जो कि फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे, ठीक है। चलिए हम इसको एडिट कर लेते हैं, मेरा कुछ गलती हो गया है तो एडिट करने के बाद आप इसको सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं लॉगिन कोड आपको यहाँ से दिखाई दे रहा है, आपका पूरा डिटेल यहाँ पर दिखाई देगा, ठीक है। जैसे ही आप प्रीव्यू को चेक कर लेंगे, आपको जो है कि सबमिट एप्लीकेशन इस तरह का जो कि बॉटम आपको दिखाई देगा, जिसमें आप क्लिक करते ही आपका Form सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। आपको एक भी रुपया पेमेंट नहीं करना है, ठीक है। आपको एक भी रुपया पेमेंट नहीं करना है। अब इसका प्रिंट आउट निकाल लेंगे और जिस दिन आपका एग्जाम होगा या जो भी आपको कॉलेज पे बुलाया जाएगा, आप यहाँ पे चले जाएंगे और आपका जो भी डॉक्यूमेंट लगे उस हिसाब से आप जो कि एडमिशन करा सकते हैं, ठीक है। आप जो है कि फ्री में आप अपने बच्चे का केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन करा सकते हैं, ठीक है। तो आपने देखा किस तरह से हमने केंद्रीय विद्यालय संगठन में Form को कैसे आप ऑनलाइन करेंगे, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट चाहिए, सारी डिटेल आपको बताया, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ है प्रोफॉर्मा डॉक्यूमेंट सैंपल, आप यहाँ इसको क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे जो कि सारे को डाउनलोड करके आप अपने पास रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ है self declaration distance between school and residence, ठीक है, यानी स्कूल से आपकी दूर, स्कूल से आपके घर की दूरी कितनी है या आप कहाँ रहते हैं, ठीक है। इसके बाद सर्विस सर्टिफिकेट सेंट्रल गवर्नमेंट, ये आपके पास अगर है, जो नौकरी वगैरह करते हैं डिफेंस में या आर्मी में, तो उनके लिए, ठीक है। इसके बाद format service certificate state government, जिन बच्चों के गार्जियन जो है कि स्टेट गवर्नमेंट में नौकरी करते हैं ये उनके लिए है। इसके बाद डेड इन हारेंस सर्टिफिकेट ये दिया हुआ है। इसके बाद ट्रांसफर सर्टिफिकेट, ट्रांसफर सर्टिफिकेट यानी टीसी यहाँ पे दिया हुआ है, इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ से फाइनल प्रिंट आउट निकाल सकते हैं प्रिंट एप्लीकेशन करके। चेक एप्लीकेशन स्टेटस, आप यहाँ पर क्लिक करके आप अपना जो है कि स्टेटस चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो आपने देखा किस तरह से हमने केंद्रीय विद्यालय संगठन या केवीएस के लिए Online Form आवेदन करने के लिए पूरा प्रोसेस बता दिया, स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आपको प्रोवाइड की है। तो आशा है ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा, तो लाइक करिए, कमेंट करिए और ऐसा ही इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। जय हिंद दोस्तों।